This is Japneet, welcome back to my channel. आज मैंने कम्युनिटी बॉक्स में दो पोस्ट डाली थी, मैं ऐसी पोस्ट अभी रेगुलर डाला करूँगा, उसके रिजल्ट्स बता दूँ। सबसे पहले जो वॉज वर वाला था ना, जो the number of parcels delivered है ना, तो वो वॉज आएगा। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने उसका आंसर गलत दिया था, ठीक है। वर क्यों वॉज क्यों आएगा, क्योंकि नंबर क्या है, सिंगुलर होता है, राइट। और दूसरी पोस्ट मैंने डाली थी जो ये आप देख सकते हो, ठीक है, I he wants to go abroad, तो ये क्या है, सी वाला आंसर सही है आपका। क्यों? क्योंकि यार वांट्स ऐसे इसलिए लगा क्योंकि ही सिंगुलर है, he wants to go abroad. Go के बाद अब्रॉड के पहले टू या कुछ भी नहीं लगता, simply he wants to go abroad या फिर he wants to study abroad, okay, तो ये चीज़ लगती है इसमें। Okay, and one more thing, British Council का मैं आपको थोड़ा सा बता दूं यार, उन्होंने एक ये डाली थी अपनी post, British Council will be conducting paper based IELTS test in Surat, Ahmedabad and Anand on thirtieth July two thousand and twenty, right. Okay, एक बार अभी फिर इसके साथ इसकी तरफ मूव कर लेते हैं हम अपने आईडीपी की तरफ से जो ये टेस्ट हैं, और मैं बता देता हूँ कि आप अगर कौन सा टेस्ट लोगे तो बेस्ट रहेगा। ओके, देखो यार, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यही बोलूँगा कि हाँ, मैं अपनी अपना गेस वर्क लगाता हूँ जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम सही जाता है। एंड गेस वर्क कैसे, क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस है तीन साढ़े तीन चार साल का टीचिंग में। ओके, दूसरी चीज़ क्या है कि आप जैसे भी मैंने पेपर प्रोडिक्ट किए हैं वो एटलीस्ट यार नाइन्टी या नाइन्टी प्लस परसेंट सही है, सही प्रोडिक्ट किए हैं, करेक्ट। मैं लिख भी देता हूँ, मैं उसकी गारंटी भी देता हूँ। कोई भी आप प्रोडिक्शन वीडियो उठाइए, कोई भी रिव्यू वीडियो उठाइए, उनको देखिए, आपको पता लग जाएगा, ठीक है। तो आइए अभी अगस्त का देख लेते हैं। तो सबसे पहला टेस्ट है एकेडमिक, जो है 6 August का। एक तो देखो यार, सबसे पहला टेस्ट है, ठीक है, मंथ का, एंड है भी एकेडमिक, सो that means ये ईजी होने वाला आपका 6 August का जो टेस्ट है, राइट। इसमें वही अभी मैं पर्टिकुलरली नहीं बताऊंगा कि कौन सा टास्क वन है कौन सा टास्क टू आएगा, नो, मैं जस्ट यही बताऊंगा आपको कि हाँ इसका लेवल क्या होगा, इजी, मॉडरेट या फिर डिफ़िकल्ट या फिर इजी बट और मॉडरेट या कैसा भी करके, ठीक है। अभी ये बिल्कुल इजी रहेगा क्योंकि फर्स्ट टेस्ट है अपना मंथ का। एंड इसके बाद जो आ जाता है वो एट्थ का है, 8 August जो सेकंड टेस्ट है और है भी जीटी के साथ। तो इसका जो टेस्ट का लेवल है वो ईजी मॉडरेट के बीच में रहेगा, यानी कि मोस्ट ऑफ द मतलब मोस्टली मुझे यही मैं गेस करूँगा कि हाँ यार ये ईजी में ही आएगा, ठीक है, ईजी मॉडरेट के बीच रहेगा इसका लेवल। ओके, अभी क्योंकि देखो अभी सेकंड एग्ज़ाम है ये टेस्ट का, वैसे भी इस मंथ फाइव एग्ज़ाम्स आप देख सकते हो। और जो 20 August का है एकेडमिक एंड जीटी का, ये दोनों का है, एडिशनल टेस्ट है। इसके बारे में मैं भी कुछ आ, पक्का सा नहीं बता सकता, बट हाँ ये ज़रूर बता दूंगा कि देखो यार मिड है ना, मिडल में है ये, ठीक है, मिड में है अगस्त के, सो ये थोड़ा सा हो सकता है कि मॉडरेट रहेगा टेस्ट। ऐसे 22 August A C G T दोनों हैं और सेकंड लास्ट टेस्ट है, तो ये थोड़ा सा रहेगा मॉडरेट डिफ़िकल्ट के बीच, क्योंकि ये लास्ट टेस्ट है, पूरा डिफ़िकल्ट नहीं होगा क्योंकि यार सेकंड लास्ट टेस्ट है। एंड जो लास्ट वाला है 29 August का, वो सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक है, इसीलिए क्या है ये भी मॉडरेट डिफ़िकल्ट के बीच में रहेगा, पूरा डिफ़िकल्ट ये भी इसलिए नहीं रहेगा क्योंकि ये क्या है कि ओनली एकेडमिक है, ठीक है, ओनली एकेडमिक है, 29 लास्ट जो है, ठीक है, मंथ का।
सो, ये मेरा अपना, ठीक है, जो था गेस वर्क वो मैंने आपको बता दिया। अभी यार डिपेंड करेगा आप कितनी मेहनत करते हो इस पे, ठीक है। तो आप अपनी फुल प्रेपरेशन करो। और जो मैंने गेस वर्क लगाना था अभी, जो पर्सनल मतलब सिंगुलर जो पर्टिकुलर एग्जाम का गेस वर्क होगा वो भी मैं जल्दी ही करूँगा। वैसे भी मैंने जो किए हैं वो मोस्टली सही गए हैं। अभी 6 August की प्रेडिक्शन वीडियो आएगी, एक बार जो एग्ज़ाम हो लेने दो थर्टीएथ का, राइट, थर्टीएथ के पहले डाल दूंगा मैं, no problem, okay. And make sure to subscribe to my channel. And यार कुछ ऑफ कोर्स कुछ को लगेगा कि यार ये गलत है या कुछ भी नहीं, देखो यार मेरे, मेरा एक्सपीरियंस है, मेरा गेस वर्क है, है ना। आप अगर इसको फॉलो करना आप कर सकते हो, अगर नहीं करना तो नहीं कर सकते, बट अगर आप फॉलो करोगे तो फ़ायदा में ही रहोगे, मैं आपको ये बताऊंगा, ठीक है। Thank you.